हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विशाल धारोनिया और आप सभी को मैंने कुछ टाइम पहले एक electric cycle बनाकर दिखाई। और भाइयों, electric cycle बनाने के लिए चाहिए हमें एक electric cycle conversion motor, जो कि लगभग 6-7 हजार रुपए में आपको मिलने वाली है। उसके बाद अपनी साइकिल को आप इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट कर सकते हो। तो यार भाइयों, ये काफी ज्यादा महंगा सौदा है, हम यहाँ पर कुछ सस्ता करने वाले हैं।
हम करते हैं प्रबंध।
तो भाइयों, ये 24 वोल्ट की जो मोटर है, इसी टाइप की एक मोटर हम यहाँ पर बनाने वाले हैं इस वाले वीडियो के अंदर, और उसको हम साइकिल के अंदर फिट कर सकते हैं और हमारी साइकिल जो है साइकिल से electric cycle बन जाएगी। और भाइयों, इसको मैं बनाने वाला हूँ पूरा टोटली जुगाड़ से, जो कि काफी कम रेट के अंदर आपके बन के तैयार हो जाएगी। तो चालू कर दो इस वाली वीडियो को। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर हो तो सब्सक्राइब कर लो। तो भाई आप देख सकते हो कि आरओ प्यूरीफायर का मेरे पास एक पंप का मोटर है और यकीन मानिए कि जो आरओ पंप का जो मोटर होता है वो कभी ख़राब नहीं होता है। उसके आगे के साइड में जो पंप होता है वो ख़राब होने के कारण इसको रिजेक्ट में डाल दिया जाता है। और इसी का फ़ायदा मैंने उठाया कि इसको कबाड़े में से मैं 100-150 रुपये में लेके आ चुका हूँ। और ये जो मोटर है 24 वोल्ट के ऊपर ऑपरेट होती है और ये काफ़ी शानदार मोटर है भाइयों। इसके द्वारा हम साइकिल को चला सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों ने वीडियो बना रखा है कि इसको डायरेक्टली साइकिल के अंदर फिट करते हैं और वो चला कर दिखाते हैं, लेकिन वो यकीन मानिए टोटली फेक वीडियो होती है। मैं अपने चैनल पे कभी फेक वीडियो नहीं बनाता हूँ भाइयों, आपको पूरा नॉलेज देता हूँ अपने वीडियो के अंदर और जो रियल वीडियोस होती है वो ही आपके लिए लेके आता हूँ। तो मैंने पूरा यहाँ पर सर्च किया है और उसके बाद में हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस मोटर से साइकिल को चलाएंगे। लेकिन उससे पहले इस मोटर को हमें तैयार करना होगा। इसके सामने की साइड में एक गियर बॉक्स लगाना होगा ताकि इसका टॉर्क बढ़ जाए और इसकी जो आरपीएम है बहुत ज़्यादा होती है तो इसको हम कम कर देंगे यहाँ पर, ठीक है, जिससे हमारी साइकिल अच्छे से चल पाए। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने एक और जुगाड़ लगाया है कि एक पुराना ग्राइंडर लिया है जो कि कबाड़े से ही लिया है और इस ग्राइंडर का जो आर्मेचर और फील्ड वाइंडिंग वो दोनों जल चुकी है। तो यहाँ पर मैंने इसका फ़ायदा उठाया कि इसका गियर बॉक्स जो है हम निकाल लेंगे और ये आपको कबाड़े में बहुत ही सस्ता मिल जाएगा। आपको नया नहीं लेना है भाई, ठीक है, क्योंकि नया लोगे तो काफ़ी महंगा मिलेगा। मैं आपको यहाँ पर जो बिल्कुल वीडियो के अंदर आपका पैसा बचाने वाला हूँ, आप वीडियो को पूरा कंप्लीट वॉच करना और आपके जो यकीन में आपके पैसे बच जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसका गियर बॉक्स निकालेंगे। दूसरी बात, इसका आर्मेचर है उसको निकाल लेंगे यहाँ पर और आगे की साइड में जो यहाँ पर गियर दिख रहा है आपको, इसको भी हमें निकालना होगा, ठीक है। ये यहाँ पर नट बोल्ट के द्वारा लगा होता है, लेकिन इसके अंदर नट बोल्ट है ही नहीं, कबाड़े में से लाया है तो इसके अंदर से ऐसा मिला है। और इसका जो गियर होता है इसके अंदर आपको कोई काम नहीं करवाना पड़ेगा, डायरेक्ट ये शाफ्ट के अंदर फंस जाएगा और इतना टाइट फंसेगा ये कि मतलब निकलने वाला नहीं है, ठीक है। तो इस मोटर का हम यहाँ पर पीछे की साइड में शाफ्ट में कुछ नट बोल्ट लगाएंगे और ऊपर से हथौड़े से ठोक देंगे इसको अच्छे से, ये बिल्कुल फिक्स हो जाएगा और अच्छे से टाइट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और इसके बाद हमारे जो गियर बॉक्स है इसको भी हमें ओपन करना होगा, क्योंकि यार भाई ये जो गियर बॉक्स है लगता है कि सदियों से नहीं आया है, काफ़ी ज़्यादा गंदा है यहाँ पर। तो ये आप पुराना यूज़ करोगे तो आपको भी इसको नहलाना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको थोड़ी मशक्क़त करनी पड़ेगी, जैसे आपकी मम्मी नहलाती थी आपको उसी टाइप से इस गियर बॉक्स को भी नहलाना होगा। लेकिन यहाँ पर पानी की जगह पर हम केरोसिन या फिर डीजल, पेट्रोल या तारपीन जो होता है उसका हम यहाँ पर यूज़ करेंगे।
और इसके अंदर जो मटेरियल जो दिख रहा है आपको, इसका लगभग पोटी यही है, ग्रीस है जो ख़राब हो चुका है, इसको हमें यहाँ पर निकालना होगा और ब्रश के द्वारा इसको अच्छे से क्लीन करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें थोड़ा टाइम लगेगा गाइस, तो मैं वीडियो में फटाफट से इसको क्लीन करके आपको दिखा देता हूँ ताकि आपका भी टाइम बच जाए, मेरा भी टाइम बच जाए, क्योंकि टाइम बहुत ही कम है हम सबके पास। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, देख सकते हो मैंने इसको बिल्कुल क्लीन कर दिया, इसका जो मटेरियल था गंदगी तो सारा निकाल दिया और इसके अंदर अब मैं नया ग्रीस लगा रहा हूँ। थोड़ा सा ग्रीस आप कहीं से भी ला सकते हो, थोड़ा बहुत आपको मिल जाएगा कोई मोटर मार्केट में। थोड़ा पैकेट जो है आप देख सकते हो, ये काफ़ी कम रेट के अंदर मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो ये लगा दीजिए इसके अंदर और उसके बाद वापस इस गियर बॉक्स को हम बंद कर देंगे। अब यहाँ पर जो गियर बॉक्स है बिल्कुल क्लीन हो चुका है। दूसरी बात, यहाँ पर जो ये पहले जाम चल रहा होगा, आप पुराना लोगे तो ये बिल्कुल फ्री मूवमेंट करेगा यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर हमारी मोटर जो है इस गियर बॉक्स के सामने लगाने वाले, लेकिन भाइयों इतना आसान नहीं है काम, आप वीडियो को देखिए, क्योंकि यहाँ पर जो है शाफ्ट छोटी पड़ रही है, अंदर की साइड में नहीं जा रहा है, तो इस शाफ्ट को हमें लंबा करना होगा। उसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हो इस मोटर के सामने यहाँ पर एक कॉलर बनी हुई है, इस कॉलर को हमें कट कर देंगे, जिससे हमारी जो शाफ्ट है और बाहर की साइड में आ जाएगी, मतलब गियर पीछे की साइड में सरक जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसको कट कैसे करेंगे, ग्राइंडर के द्वारा, मैं आप वीडियो में दिखाता हूँ आपको, ठीक है। सबसे पहले हम इस टाइप से ग्राइंडर से इसमें कट लगाएंगे इस कॉलर के ऊपर, एक एक करके, एक एक इंच के आसपास, और उस इंच के बाद यहाँ पर ग्राइंडर से इसको कट कर लेंगे। अगर आपको ग्राइंडर चलाना नहीं आता तो आप किसी मिस्त्री के पास जाकर इसको कटवा सकते हो आराम से। सो गाइस फाइनली यहाँ पर हमारी कॉलर कट चुकी है, जिसके कारण क्या है कि ये गियर थोड़ा और पीछे चल जाएगा और जो शाफ्ट है हमारी, ये हमारी गियर को पकड़ कर लेगी। तो यहाँ पर देखिए कितना स्मूथली चल रहा है। अब यहाँ पर हम इसको लगाएंगे, हमारा गियर टच हो चुका है, अब यहाँ पर ये टाइट होने लगा है, ठीक है। इसका कारण ये है कि हमारे जो गियर है मोटर से कनेक्ट हो चुका है, जो कि मोटर को हम रन कराएंगे तो थोड़ा हल्का सा टाइट घूमेगा ये। और यहाँ पर इससे क्या होगा कि इसका 3 टाइम इसका पावर बढ़ जाएगा, यहाँ पर 3 गुना पावर बढ़ जाएगा इसका, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको फिट करेंगे। तो फिट करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। इसमें क्या करना होगा, हमें नट बोल्ट लगाना होंगे, इसको टाइट करना होगा। इसमें वेल्डिंग नहीं होगी क्योंकि ये दोनों धातु अलग अलग है, तो यहाँ पर इसमें वेल्डिंग नहीं हो पाएगी। तो काफ़ी सिंपल सा है। हमें जो गियर बॉक्स है उसके अंदर यहाँ पर 2 होल करने, जैसे आपको वीडियो में दिखाया है। अब मोटर को हमें पीछे से खोलना होगा, मोटर को खोलेंगे और आगे की साइड में जो लगा हुआ है, जहाँ पर गियर लगा है, वहाँ पर हम इसमें मार्किंग लगा देंगे, इसको गियर को रख कर इस टाइप से, और उसके बाद ड्रिल मशीन से होल कर लेंगे यहाँ पर। तो भाइयों अब यहाँ पर होल करने के बाद इसके अंदर हमें थ्रेड निकालने होंगे। अगर आपके पास थ्रेड्स निकालने की ये सिस्टम नहीं है भाइयों, तो आप MV बाज़ार पर जा सकते हो, वहाँ पर आपको ये मिल जाएगा। ये mvbazar.com है भाइयों, अपना ही एक वेबसाइट है जहाँ पर आपको टूल्स, मशीनरी सब कुछ मिलना कम रेट के अंदर मिल जाएगा आपको, बहुत ही कम रेट के अंदर, ठीक है। और ऑल इंडिया में इसकी सर्विस है जो आप कहीं पे से भी मंगवा सकते हो। और यहाँ पर आप गियर बॉक्स को हम ऊपर की साइड में लगाएंगे, और अगर आपके पास थ्रेड्स निकालने का नहीं है तो आप डायरेक्ट होल करके इसके अंदर आर पार नट बोल्ट डाल के इसको टाइट कर सकते हो, ठीक है। मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए, आप अपने हिसाब से देख सकते हो। और मैं चाहता हूँ कि आपका कम से कम रेट में काम कंप्लीट हो, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से देख लेना। और यहाँ पर नट बोल्ट को अच्छे से टाइट कर देंगे ताकि हमारा गियर बॉक्स हिले नहीं अपनी जगह से। आपको ध्यान रखना है, गियर बॉक्स को हिलने नहीं देना, अच्छे से टाइट रखना है। अब देखिए कि मैं इसको एक चक्कर काटूंगा और यहाँ पर ये 3 चक्कर कटेंगे, ठीक है। इसका 3 टाइम यहाँ पर टॉर्क बढ़ चुका है। अब वापस से मोटर को हमें फिट करना होगा उसी पोजीशन में जहाँ से पहले निकाला था उसी टाइप से, और नट बोल्ट करके इसको अच्छे से टाइट कर देंगे। आपको ध्यान रखना होगा इसके अंदर ब्रशेस होते हैं, उन ब्रश को आपको अच्छे से लगाना है। अगर लगाना नहीं आ रहा तो किसी मिस्त्री से लगवा सकते हो आप मोटर वाइंडिंग वाले के यहाँ पर जाकर, ठीक है। वैसे आप अगर वीडियो देख रहे हो तो आपको सबको नॉलेज होगा ही, आपने मोटर भी खोल रखी होगी, आप सब एक वैज्ञानिक ही हो मेरी नज़रों में, क्योंकि ये काम कर रहे हो आप तो मतलब कोई नॉर्मल काम नहीं कर सकता कोई, ठीक है। अब यहाँ पर इसको चला कर देखेंगे तो यहाँ पर हमारे पास Electric Cycle किट की 24 वोल्ट की बैटरी, इसको हम डायरेक्ट कनेक्ट करेंगे और आपको पता लग जाएगा इसका साउंड सुनकर ही। तो गाइस आप देख सकते हो इसका साउंड सुनिए आप। अब हमारे जो गियर की आवाज़ भी आ रही है इसके अंदर, जो कि बड़ी मोटर होती है, और इसका जो टॉर्क है इतना ज़्यादा हो चुका है कि इसको हम साइकिल में लगाएंगे तो साइकिल हमारी चलना स्टार्ट हो जाएगी। इस वीडियो में मैंने आपको यहाँ पर गियर बॉक्स लगाकर इसको लगाया है। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो जो आएगा उस वीडियो के अंदर इसको हम साइकिल के अंदर फिट करेंगे, ठीक है। और उस साइकिल के अंदर फिट करने के बाद इसको साइकिल से चलाएंगे और आपको मैं 100% रियल आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा कि इससे हम साइकिल चला सकते हैं, इसका टॉर्क काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, ठीक है। तो अभी ये वाला जो आप देख सकते हो, आप भी इसको बनाइए और इसको हम साइकिल के अंदर फिट करेंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे बताना आप। और इसके अंदर जो आप देख सकते हो कि मोटर जो है वो आरपीएम जहाँ पर कम हो चुका है लेकिन टॉर्क बढ़ चुका है, क्योंकि हमारे साइकिल के अंदर हमें आरपीएम ज़्यादा नहीं चाहिए, क्योंकि अगर डायरेक्ट हम आरपीएम लगाएंगे तो बहुत स्पीड में भागेगी और हम इस स्पीड को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, ठीक है। जो हमारी नॉर्मल स्पीड लगभग मान लीजिए 20-25 किलोमीटर के आसपास मिल जाएगी इससे। और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा इसको कैसे साइकिल के अंदर फिट करते हैं। इसलिए आपको क्या करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, चैनल का मेंबर बनना होगा, वीडियो को लाइक करना होगा।
तो गाइस फाइनली अभी आप सभी ने देखा कि हमारी मोटर यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। इसको नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर हम साइकिल के अंदर फिट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर साइकिल को मैं 100% चलाकर दिखाने वाला हूँ। भाई अपने चैनल पर कभी कोई फेक वीडियो नहीं बनती है, सारी वीडियो रियल वीडियो होती है। हम यहाँ पर पूरा चेक करते हैं, उसके बाद एक्सपेरिमेंट करते हैं, उसके बाद हमारा जो एक्सपेरिमेंट का रिजल्ट होता है उसके बाद ही हम आपके लिए वीडियो बनाते हैं और आपके लिए जो पैसे बचाने वाली जो वीडियो होती है वो लेके आते हैं, ठीक है। तो यार आपका क्या फर्ज बनता है कि वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर कर दीजिए कभी कभी वीडियो को, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। और मिलता है वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, बाय एवरीबॉडी।